question number 11 है construction का question है इसमें in the figure if B1, B2, B3, B4 यह जो है और A1, A2, A3, A4 जो है have been marked at equal distance तो इनकी जो distance है वो equal है तो in what ratio C, C जो है वो divide कर रहा है A, B को किस ratio में divide कर रहा है वो पता लगाना है तो मतलब हमें A, C और C, B की ratio find करनी है A, C, ratio C, B जो है वो find करनी है तो देखो A, C के अंदर जो है वो 8 parts आ रहे हैं और C, B के अंदर जो है वो 5 parts आ रहे हैं तो जो इनकी ratio बनेगी वो 8 ratio 5 बनेगी तो इनकी ratio हो गई 8 ratio 5 और यह यहारा answer है